तो फाइनली दोस्तों, इंडिया के सुपरस्टार veer mahaan ने roman reigns और ब्रॉक लेसनर दोनों को चैलेंज कर दिया है। अब आप लोग सोचेंगे कि ये कब हुआ, veer mahaan ने आखिर roman reigns और ब्रॉक लेसनर को कब चैलेंज किया? तो आइए मैं आपको बताता हूं कि veer mahaan ने roman reigns और ब्रॉक लेसनर को कब चैलेंज किया और कब veer mahaan को roman reigns के अगेंस्ट टाइटल मैच मिलेगा। तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। veer mahaan का डेब्यू जब से रॉ में हुआ है तब से veer mahaan अपने डोमिनेशन से सारे wwe सुपरस्टार को परेशान कर रहे हैं। veer mahaan के सामने जो भी आता है वो veer mahaan के सामने टिक नहीं पाता है, चाहे वो हो डोमिनिक या कोई जॉबर, कोई भी veer mahaan के सामने टिक नहीं पाता है और उसकी ऐसी हालत हो जाती है कि उसे हॉस्पिटल जाना पड़ता है। veer mahaan ने अपने डेब्यूट मैच में ही डोमिनिक को चैलेंज कर दिया था और डोमिनिक को इतना मारा इतना मारा कि डोमिनिक को हॉस्पिटल जाना पड़ा। veer mahaan का ये दावा है कि उनके सामने जो भी सुपरस्टार आएगा वो उन्हें हरा देंगे और कोई भी wwe रोस्टर में ऐसा नहीं है जो कि veer mahaan को हरा सके। अब veer mahaan ने roman reigns और ब्रॉक लेसनर को कब चैलेंज किया, आइए मैं आपको बताता हूँ। रॉ में दिए गए अपने एक इंटरव्यू में veer mahaan ने कहा है कि wwe में ऐसा कोई भी रोस्टर नहीं है जो उन्हें हरा सकता है, क्योंकि वो जब wwe के रिंग में जाते हैं और उनके सामने उनका ओपोनेंट आता है तो वो उसकी इतनी बुरी हालत करते हैं कि वो अपने पैरों पे खड़ा भी नहीं रह पाता। veer mahaan ने कहा कि उनके गांव में एक कहावत है और वो कहावत ये है कि अपने दोस्तों को पेट भर के खिलाओ और अपने दुश्मनों को पेट भर के मारो। तो वो अपने ओपोनेंट को पेट भर के मारते हैं, वो अपने ओपोनेंट को इतना मारते हैं कि वो दोबारा उनके सामने आने की हिम्मत नहीं करे। veer mahaan ने कहा कि वो wwe के सबसे डोमिनेटिंग सुपरस्टार बन चुके हैं और कोई भी wwe का सुपरस्टार उन्हें चैलेंज नहीं कर सकता है। veer mahaan ने कहा कि वो सारे wwe सुपरस्टार को ऐसे ही पीटते रहेंगे जब तक उनके सामने कोई भी आके खड़ा रहेगा। और उसके बाद veer mahaan ने roman reigns और ब्रॉक लेसनर के बारे में कहा। veer mahaan ने कहा कि कहाँ है roman reigns और कहाँ है ब्रॉक लेसनर, उनमें से कोई भी veer mahaan को चैलेंज क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि वो दोनों जानते हैं कि veer mahaan कितना महान है और veer mahaan के सामने कोई भी टिक नहीं पाएगा। अगर roman reigns और ब्रॉक लेसनर मुझे चैलेंज करेंगे तो उन्हें पता है कि उनका हाल क्या होगा, क्योंकि मेरे सामने किसी का भी टिक पाना नामुमकिन है और जो भी मेरे सामने आएगा वो तबाह हो जाएगा। इसलिए ब्रॉक लेसनर और roman reigns मुझसे डरते हैं और मुझे चैलेंज करना नहीं चाहते हैं। veer mahaan ने अपने स्टेटमेंट में यह साफ साफ कह दिया है कि roman reigns और ब्रॉक लेसनर veer mahaan से डरते हैं। ये देख के एक बात तो साबित हो गई है कि veer mahaan कभी भी roman reigns को टाइटल के लिए चैलेंज कर सकते हैं और कभी भी हमें देखने के लिए मिल सकता है veer mahaan versus roman reigns का मैच, वो भी अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। सोचिए दोस्तों, इंडिया के सुपरस्टार पहली बार roman reigns के साथ फाइट करेंगे, वो भी wwe undisputed universal champion के लिए। इंडिया में wwe का बिजनेस काफी ज्यादा अच्छा है, तो इंडिया में अपने बिजनेस को और भी ज्यादा बढ़ाने के लिए wwe veer mahaan को मौका दे सकता है कि वो roman reigns को चैलेंज करे अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। तो दोस्तों आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइए कि अगर veer mahaan और roman reigns का मैच होगा तो आप किसका साथ देंगे, veer mahaan का या roman reigns का। और मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में wwe के नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.